हाई दोस्तों हमारे चैनल पर आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है जैसे कि हमने आपको विछले वीडियो में बताया था आज हम आपके साथ क्राप करी की रिस्पी शेयर करने वाले हैं इस डिश को आप राइस की साथ सर्फ कर सकते हैं इसका कॉंबिलेशन राइस के साथ कापी अच्छा रहता है तो फिर चली एस विजो को शुरू करते हैं क्राप करी बनाने के लिए सबसे पहले हम कडाई में थोड़ा सब मस्टर्ड ओल गरम कर लेंगे फिर जैसे ही तील गरम हो जाएगा इसमें हम कट किया हुआ पटेटो जाट करेंगे और इससे फ्राइ कर लेंगे तो यहां पर जैसे ही पटेटो गोल्डन हो जाएगा हम इसे एक प्लेट में डिकाल लेंगे अब सेम कडाई में हम क्राप को डालेंगे और उससे भी दो से तीन मिनिट के लिए फ्राइ कर लेंगे तो यहां पर हमें जो शेल वाला कराप है उसे ही फ्राइग करना है जो लेक्स का मीट है उसे यहां पर हम फ्राइग नहीं कर रहे हैं तो यहां पर हमारा क्राप्स फ्राइ हो चुका है अब इसे हमें प्लेट में निकाल लेंगे और साइड में रख लेंगे अब सीम कड़ाई में हम थोड़ा सा सरसो तेल गरम कर लेंगे फिर इसमें हम आदा चुटा चिममच शुगर आट करेंगे जैसे ही यहां पर शुगर मेल्ट हो जाएगा इसमें हम चॉप क्या हुआ अनियन नाट करेंगे यहां पर मैंने दो मेडियम साइस के अनियन को अच्छे से चॉप कर लिया है फिर इसे हम थोड़ा सा फ्राइ करेंगे अब इसके अंदर जाएगा एक तीज पता और इसे हमें अब तब तक फ्राइ करना है जब तक यहां पर आनियन गोल्डन ना हो जाए तो ये देखिए यहाँ पर आनियन अच्छे से फ्राइ हो चुका है इसका कलर भी चीनज हो चुका है अब इसके अंदर हम डालेंगे एक टेबल स्पूर जिजर गालिक पेस्ट अब इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे ताकि जो मसाला है वो नीचे लग ना जाए इसे ह हमें तब तक फ्राइ करना है जब तक अध्रक औरलेशन का कच्छा समयल इसमें से ना चला जाए अब इसके अंदर जाएगा एक छोटा चमच हल्दी पाउडर, एक छोटा चमच धन्या पाउडर और एक चोटा चमच लाँ मेच पाउडर, अ इन सारी चीजों को हम अच्छ इसे मिला लेंगे और इसे फ्राइ कर लेंगे इसमें थोड़ा थोड़ा पानी आड़ करके इसे हम फ्राइ करेंगे ताकि मसाला कड़ाही में ना लगे तो ये दीखिए मसाला यहां पर अच्छे से कुक हो जुगा है अब इसके अंदर हम एक चॉप किया हुआ टमेटो आड़ करेंगे टमेटो को जल्दी कुक करने के लिए इसमें थोड़ा सा नमक आड़ करेंगे और इसे तब तक फ्राइ करेंगे जब तक टमेटो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए तो यह देखें यहां पर हमारा टमेटो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है अब इसके अंदर हम फ्राइ किया हुआ अलू डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे अब यहां पर हमने जो क्राब्स के लेग्स से मिट निकाला था उसे आड़ करेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फ्राइ करेंगे ये क्राप के लेक्स के जो मीट है वो ग्रेवी के साथ मिक्स होके काफी अचा फ्लेवर आड़ करता है हमारे खरी में इसे हमें 2-3 मिनिट के लिए फ्राइ करना है फिर इसमें हम 1-2 कप पानी आड़ करेंगे तो ये दिखिए यहां पर 3 मिनिट हो चुका है अब इसमें मैंने 2 कप पानी आड़ किया है अब हम पानी को बॉल होने देंगे अब इसमें हम थोड़ा सा नमक अड़ करेंगे तो ये दिखिए ये ग्रेवी चार से पान्च मिनिट के लिए जैसे बॉल हो चुका है अब इसके अंदर हम फ्राइ किया हुआ क्राब्स आड़ करेंगे इसे एक अच्छा मिक्स देंगे फिर इसे हम कवर करेंगे और इसे तब तक कुक करेंगे जब तक आलू अच्छे से पकना जाए इसका कवर निकाल के बीच बीच में हमें इसे स्टर करते रहना है तो ये देखे यहां पे हमारा क्राब करी रेडी हो चुका है अब इसके अंदर हम एक छोटा चमच गरम मसाला पौडर राड़ करेंगे और थोड़ा सा फ्रेशली चॉप क्या हुआ कोरियंडर लीव्स करेंगे हमारा क्राब करी बन कर यहां पे रेडी है आप इसे राइस की साथ सर्फ कर सकते हैं हमारा क्राब करेंगे